आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही आसानी और बहुत ही टेस्टी ये मोदक की रेसिपी है। तो ganesh chaturthi सर पे है, मतलब चालू है, तो ऐसे में मोदक ना बने ऐसा हो नहीं सकता है। तो बहुत ही आसानी से और घर के चीज़ों से बनाने वाली ये मोदक का रेसिपी बहुत ही टेस्टी बनता है। तो एक बार ज़रूर से बनाइएगा और video को लास्ट तक देखिएगा, तभी समझ में आएगा। video pasand आ जाए तो एक like और channel को subscribe ज़रूर से कर दीजिएगा। फ्रेंड्स, बहुत ही टेस्टी बना रहे हैं हम मोदक, तो ज़रूर से बनाइएगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है मेरे channel में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम लिए ही एक कच्चे नारियल, तो इसे हम छील ऊपर का हटा लिए हैं और इसे क्या करेंगे, बढ़िया से हम इसे छील लेंगे। ये काले वाला जो पार्ट है ना, इसे हम छील कर हटा लेंगे, नहीं तो काले काले से लगेगा, ये अच्छा नहीं बनेगा। तो इसे ज़रूर से हटा लीजिएगा। तो चलिए ऐसे ही हम सारे पार्ट को छील कर हम हटा लेंगे, काले वाले पार्ट को। तो चलिए सारे को पहले हटा लेते हैं। तो देखिए सारे को हमने छील लिए हैं बढ़िया से, और देखिए ये पूरा वाइट पार्ट हमने ले लिए हैं। अब क्या करेंगे, अब छोटे वाले मिक्सी जार यानी कि चटनी वाले मिक्सी का जार लेंगे और इसमें रफली काट कर हम सारे नारियल को इस तरह से टुकड़ों में काट कर हम डाल लेंगे। आप चाहे तो इसे ग्रेट करके भी ले सकते हैं, लेकिन बहुत टाइम लग जाता है, और अगर इस तरह से करेंगे तो बहुत ही जल्दी से हमारा ये हो जाता है। तो चलिए अब इसे पीस लेते हैं, यानी कि भूरा बनाकर तैयार करते हैं। तो इसे हम पल्स मोड पर पहले चलाएंगे, उसके बाद इसके हम बारीक से पीसेंगे। तो देखिए ये है बढ़िया से ये घर का बना हुआ भूरा बिल्कुल फ्रेश ताज़ा बनकर तैयार हुआ है। तो जितना अच्छा ये इससे बनता है उतना अच्छा अगर मार्केट वाला नारियल का भूरा लेंगे ना, उससे उतना टेस्टी नहीं बनता है, बनता है लेकिन इससे उससे ज़्यादा इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। तो चलिए इसे एक प्लेट में निकाल लिए हैं, ले लिए कुछ ड्राई फ्रूट जैसे काजू और पिस्ता है, उसे हम हल्का सा दरदरा सा कूट लिए हैं खलबट्टे में। अब इधर हम कढ़ाई चढ़ा लिए हैं, कढ़ाई में डाल दिए हैं देसी घी दो चम्मच भरकर। आप चाहें तो घी का क्वान्टिटी कम चाहे बेस कर सकते हैं, ज़्यादा नहीं। घी घी मतलब हमने ज़्यादा ही डाल दिए थे कुछ। अब इसमें क्या करेंगे, घी हमारा बढ़िया से गर्म हो गया है तो इसमें डाल देंगे हम जो ड्राई फ्रूट था। आप अपने हिसाब से ड्राई फ्रूट इसमें डाल सकते हैं, जो भी अच्छा है उसे डाल सकते हैं या तो हटा सकते हैं। अब इसमें थोड़ी देर के लिए इसे हम भून लिए हैं। उसके बाद इसमें हम डाल दिए हैं वो नारियल का जो हमने पीस कर भूरा बनाए थे ना, वो डाल दिए हैं। और इसे मीडियम टू लो फ्लेम पर हम इसे लगातार भूनते हुए इसका हम बढ़िया से भून लेंगे ताकि इससे एक अच्छा सा सोनापन आ जाए। तो इसे ऐसे ही हम भून लेते हैं। तो चलिए ये हमारा बढ़िया से भून चुका है। तो अब इसमें मीठा के लिए हम डाल देंगे गुड़। आप चाहे तो चीनी का या मिश्री का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन गुड़ डालने से ना इसका सोनापन अच्छा आता है और इस, इससे कलर भी अच्छा लगता है दिखने में। तो गुड़ शुद्ध होता है तो गुड़ ही डालिएगा, ज़्यादा बेटर होगा।
तो देखिए गुड़ भी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, हम थोड़ा ज़्यादा डाल लिए हैं क्योंकि मीठा पसंद करता है मेरे बच्चे। तो अब इसमें डाल लेंगे ये मलाई। तो ये फ्रेश मलाई है, अगर फ्रेश मलाई है तो ही डालिएगा, फ्रिज में रखा हुआ मलाई बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं कीजिएगा, नहीं तो अच्छा नहीं बन पाएगा। अगर फ्रेश है तो ही इस्तेमाल कीजिएगा। तो इसे डालकर हम बढ़िया से इसे चलाते हुए हम इसे देखिए मेल्ट कर लिए हैं और बड़ी बहुत ही बढ़िया सा हमारा ये स्टफी तैयार हो गया है। बहुत ही अच्छा इस समय खुशबू आ रहा है। आप चाहे तो इस समय दो इलायची कूट कर डाल सकते हैं, लेकिन हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। अब इसमें क्या करेंगे, इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे ताकि ये जल्दी से ठंडा हो जाए। और ठंडा होने पर ये थोड़ा टाइट हो जाता है, क्योंकि गुड़ और घी है तो ठंडा होने पर हल्का सा टाइट हो जाता है। तो इसे छोड़ देंगे हम ठंडा होने के लिए और चलते हैं आगे का प्रोसेस करने। बहुत ही अच्छा स्टफी बनकर तैयार हुआ है। अब इधर कढ़ाई चढ़ाए हैं, कढ़ाई में डाल लेंगे एक कटोरी भरकर हम डालेंगे दूध और आधे कटोरी और डालेंगे पानी। तो इससे हम जितना डेढ़ कटोरी हमने जितना लिक्विड डालेंगे ना उतना ही हमें चावल का आटा डालना है। तो देखिए डेढ़ कटोरी ही हमने चावल का आटा ले लिए हैं। जैसे कि पानी और दूध मिलाकर डेढ़ कटोरी ऐड किए हैं, उसी तरह से हम चावल का आटा डेढ़ कटोरी ऐड कर लिए हैं। कोई भी बर्तन है उसी से माप कर लीजिएगा और इसे चला लेंगे। और गैस को फ्लेम इस समय हम ऑफ कर देंगे अब। और इसे लगातार चलाते हुए हमें इसे बढ़िया सा डो के फॉर्म में लाना है। हल्का सा इसे ही मिक्स कर लेना है। तो चलिए इसे हम बढ़िया से मिक्स कर लिए हैं और इस समय गैस के फ्लेम हमारा बंद है। अब हो गया है तो इसे ढककर छोड़ देंगे ताकि ये अपने आप भाप में बढ़िया से सॉफ्ट हो जाए और मुलायम हो जाए। अब इसे क्या, जब पानी में ना हम घी नहीं इस्तेमाल किए थे, आप पानी में ना एक चम्मच भरकर घी का इस्तेमाल कीजिएगा, बहुत ही अच्छा इससे सॉफ्ट बना रहता है। हम याद से मेरा दिमाग से निकल गया था इसलिए नहीं डाल पाए। अब इसे एक प्लेट में निकाल लिए हैं और ढककर इसे भी छोड़ देंगे। और देखिए थोड़ी देर के बाद ये जब हाथ सहने लायक हो जाए, गुनगुना हल्का सा रहे तभी ये प्रोसेस करना है। तो देख सकते हैं हल्का सा गुनगुना है, इतना है ताकि हम इसे बढ़िया से छू सकते हैं। इस तरह से हम इसे मसलते हुए इसे डो के फॉर्म में लाना है। तो लीजिए ये हमारा बहुत ही बढ़िया सा डो बनकर तैयार हो गया है और इसे सॉफ्ट डो ही हमें बनाना है। अभी इसमें डाल लिए हैं दो इलायची को कूट कर हमने डाले हैं, इसका टेस्ट बहुत ही गजब का आता है। तो इसे हम डालकर मिक्स कर लेंगे और हल्का सा देख सकते हैं ड्राई हो गया है। तो अब क्या करेंगे, हाथों में हल्का सा तेल या घी या पानी का इस्तेमाल कर कर ऐसे बढ़िया से गोल गोल इस तरह से राउंड कीजिए। आप चाहे तो डिज़ाइन वाले बना सकते हैं, लेकिन मैंने डिज़ाइन वाले बनाए थे लेकिन मुझसे नहीं समरा। देखिए आप आगे जाकर देखिएगा जब स्टीम करेंगे तो।
बिल्कुल भी नहीं अच्छा बना है, इसलिए हम छोड़ दिए ऐसे ही। और देखिए इस तरह से गोल बनाकर हम इसमें स्टफी डाल लेंगे। ज़्यादा स्टफी नहीं भरना है, नहीं तो फटने का डर रहता है। और देखिए इस तरह से गोल गोल करके हम इसे मोदक का शेप दे दिए हैं और इसे हम चाकू से हमें इसे डिज़ाइन दे देंगे ताकि लगे मोदक जैसे देखने में सुंदर लगे। तो बस इसी तरह से हम मोदक में हम चाकू से इस तरह से शेप दे देंगे। अगर चा मोदक मोल्ड है तो आप उसमें बना सकते हैं बहुत ही ईजिली और बहुत ही फटाफट से बन जाता है, लेकिन मेरे पास नहीं है और मैं फर्स्ट बार ये ट्राई कर रही हूँ। पहले बनाती थी लेकिन मेरी सासू माँ बनाती थी, मुझे नहीं आता था बनाने, लेकिन अभी मैं इस्तेमाल करके देखी, लेकिन डिज़ाइन वाली तो नहीं बन पाया, लेकिन इस तरह से हम बहुत ही आसानी से बना लिए हैं। लेकिन टेस्ट में कोई कंप्रोमाइज़ नहीं है, शेप जैसा भी हो पर टेस्ट बहुत ही गजब का आया था। तो चलिए इसे भी हम बना लिए। तो दो मोदक बनकर हमारा तैयार हो गया है। और चलिए सारे मोदक को ऐसे ही हम बना लेते हैं। तो देखिए डिज़ाइन वाला कैसा हमारा बना है, बिल्कुल चिलगिरा जैसा, इसलिए हम नहीं बनाए हैं। अब क्या करेंगे, स्टीम के लिए हम ये स्टीमर को बढ़िया से घी से ग्रीस कर लिए हैं और इसमें सारे मोदक को हम ऐड कर देंगे। देखिए डाल लिए हैं और इधर हमारा पानी भी बढ़िया से गर्म हो चुका है। तो बस इस पर हम स्टीम लगा लेंगे बढ़िया से धरकर, कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए हमें स्टीम लगाना है बढ़िया से। तो चलिए ये बीस मिनट के लिए ढककर छोड़ दिए थे और आप देख सकते हैं हमारा स्टीम हो गया है बहुत ही परफेक्ट। इसे हम बिल्कुल भी चेक नहीं करेंगे क्योंकि ये पंद्रह से बीस मिनट में ही परफेक्ट हो जाता है, पंद्रह मिनट में ही हो जाता है, लेकिन हमने बीस मिनट के इसका टाइम दे दिए थे तो ये पूरे तरह से हमारा स्टीम हो गया है। तो इसे ठंडा होने दिए हैं उतार कर और चलिए सर्व करते हैं। तो इसके लिए एक प्लेट में हम निकाल लेते हैं और देखिए कि कितना बढ़िया से निकल रहा है, बिल्कुल भी नहीं टूटा है, स्टीम परफेक्ट है। तो बहुत ही टेस्टी बनता है। इधर हम इधर हम केसर वाले दूध रखे हैं बना करके, तो थोड़ी थोड़ी सी ऊपर से हम इस तरह से डाल लेंगे। बिल्कुल ऑप्शनल है, मन है तो डालिए या तो स्किप कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज का रेसिपी कैसा लगा है, अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर और चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर दीजिएगा। फ्रेंड्स अपने फ्रेंड और फैमिली ग्रुप में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा ताकि वो भी इस गणपति में मज़ा उठा सके। तो ऐसे ही नए नए रेसिपी देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट्स बॉक्स में प्यारा सा कमेंट ज़रूर से कीजिएगा कि आज का रेसिपी कैसा लगा है। तो देखिए एंजॉय कीजिए, बनाइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।